अगर आप भी अपनी पेंशन का इंतज़ार कर रहे हैं तो आपको बता दें कि वह इंतज़ार अब समाप्त हो चुका है, क्योंकि हाल ही में मिली जानकारी के अनुसार 10 जनवरी 2023 से पेंशन लाभार्थियों के बैंक खाते में पेंशन आने जा रही है। पेंशन लाभार्थियों को तीन हज़ार रुपये, छः हज़ार रुपये मिलने वाले हैं, यानी कि काफ़ी पेंशन लाभार्थी ऐसे होंगे जिन्हें डबल पेंशन मिलने वाली है। तो यह डबल पेंशन किन लाभार्थियों को दी जाएगी उसके बारे में भी बताएँगे। साथ ही साथ आपको बता दें कि पेंशन आने से पहले पेंशन लाभार्थियों को कुछ महत्वपूर्ण कार्य कराने होंगे, तभी वह आने वाली पेंशन का लाभ प्राप्त कर पाएँगे। अब उन्हें क्या कार्य कराना है, कौन से दस्तावेज चाहिए होंगे, कहाँ पर उन्हें कार्य कराना है, तमाम जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देने जा रहे हैं। अगर आप भी एक पेंशन लाभार्थी हैं, चाहे आप old age pension लाभार्थी हैं, यानी कि चाहे आप बुजुर्ग पेंशन लाभार्थी हैं, दिव्यांग पेंशन लाभार्थी हैं या फिर vidhwa pension लाभार्थी हैं, तो आप हमारे साथ अंत तक बने रहेगा, वीडियो को देखते रहेगा। तमाम जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देने जा रहे हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। वृद्धा पेंशन लाभार्थी, दिव्यांग पेंशन लाभार्थी और vidhwa pension लाभार्थी सभी अपनी पेंशन का इंतज़ार कर रहे हैं, लेकिन अब वह इंतज़ार समाप्त हो चुका है। आपको बता दें, हाल ही में मिली जानकारी के अनुसार पेंशन लाभार्थियों के बैंक खाते में 10 जनवरी 2023 से पेंशन मिलना शुरू हो जाएगी। यानी कि काफ़ी समय से सभी पेंशन लाभार्थी अपनी पेंशन का इंतज़ार कर रहे हैं। हालाँकि काफ़ी ऐसे लाभार्थी भी हैं जिन्हें पेंशन नहीं मिल पाई थी, लेकिन आने वाली पेंशन वह प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों, पेंशन आने से पहले कुछ महत्वपूर्ण कार्य भी कराने होंगे जो हम आपको बताने जा रहे हैं। वह कार्य आप कैसे कराएँगे, कौन-कौन से दस्तावेज चाहिए होंगे और वह कार्य आप कहां पर करा सकते हैं, उसके बारे में भी हम आपको तमाम जानकारी देने जा रहे हैं।
चलिए जान लेते हैं कि क्या कार्य आपको कराने हैं। साथ ही आपको बता दें कि पेंशन लाभार्थियों को डबल पेंशन भी मिलने जा रही है। वैसे तो तीन हज़ार रुपये पेंशन दी जाती है, लेकिन आने वाली पेंशन काफ़ी पेंशन भोगियों के बैंक खाते में छः हज़ार रुपये भी आने वाले हैं। अब यह पेंशन डबल पेंशन यानी कि किन पेंशन लाभार्थियों के खाते में आने वाली है, चलिए उसके बारे में हम आपको बता देते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पहले की तरह अब की बार भी पेंशन लाभार्थी ऐसे हैं जिन्हें पेंशन नहीं मिल पाएगी। यानी कि पहले भी काफ़ी ऐसे पेंशन लाभार्थी थे जिनके बैंक खाते में पेंशन ट्रांसफ़र नहीं की गई थी। हालाँकि अगर वह पेंशन लाभार्थी अपनी पेंशन में करेक्शन करा लेते हैं तो आने वाली पेंशन का लाभ उठा सकते हैं। करेक्शन उन्हें कराना है जिनकी पेंशन काफ़ी लंबे समय से रुकी हुई है, सात आठ महीने से पेंशन नहीं आई है, तो उन्हें अपनी पेंशन में करेक्शन कराना होगा। अब करेक्शन कैसे कराना है उसके बारे में भी हम आपको बताते हैं। देखिए, यहाँ पर अगर आपकी सात से आठ महीने की पेंशन नहीं आई है और आप अपनी पेंशन का इंतज़ार कर रहे हैं तो आपको सीएससी सीएससी केंद्र पर जाना है और वहाँ पर जाने के बाद आपको अपना आधार कार्ड लेकर जाना है और वहाँ पर अपनी पेंशन में आपको करेक्शन कराना है। ठीक है दोस्तों, तभी आपको पेंशन मिल पाएगी। तीन महीने की जिनकी पेंशन रुकी हुई है उन्हें तीन हज़ार रुपये दिए जाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों, जिनकी कई महीनों से पेंशन रुकी हुई है, यानी कि छः महीने से पेंशन रुकी हुई है, उन्हें छः हज़ार रुपये दिए जाएंगे। अब की बार डबल पेंशन उन पेंशन लाभार्थियों को ट्रांसफ़र होने जा रही है। हालांकि अब की बार भी काफ़ी पेंशन लाभार्थियों को नौ हज़ार रुपये और छः हज़ार रुपये मिल चुके हैं। अगर आपकी नौ महीने की पेंशन रुकी हुई है तो आपको नौ हज़ार मिलेंगे। अगर आपकी छः महीने की पेंशन रुकी हुई है तो आपको छः हज़ार रुपये पेंशन ट्रांसफ़र की जाएगी। अब आपको क्या कार्य कराना है उसके बारे में भी हम आपको जानकारी दे देते हैं।
तो दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले पेंशन भोगियों को अपनी पेंशन से आधार कार्ड को और मोबाइल नंबर को लिंक कराना होगा, तभी आने वाली पेंशन वह प्राप्त कर पाएंगे। यानी कि जिन पेंशन भोगियों ने अभी तक अपने आधार को अपनी पेंशन से लिंक नहीं कराया है, वह जल्द से जल्द यह कार्य करा ले, अन्यथा वह पेंशन का लाभ नहीं ले पाएंगे। जो व्यक्ति पहले ही यह कार्य करा चुके हैं उन्हें दोबारा कराने की आवश्यकता नहीं होगी। और साथ ही साथ दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पर अगर आपके कई महीनों से पेंशन नहीं आई है तो आपको करेक्शन कराना है, क्योंकि सरकार द्वारा दोस्तों काफ़ी पेंशन लाभार्थी की जो पेंशन है वह रोक ली गई है और नेम में, एड्रेस में काफ़ी गलतियां पाई गई हैं। साथ ही आपको एक कार्य और कराना है। देखिए, अगर आपने अपने बैंक खाते की जो KYC है, अगर KYC नहीं कराई है तो आप जल्द से जल्द करा लीजिएगा। अगर आप KYC कराते हैं तो आपको आधार कार्ड चाहिए होगा, साथ ही साथ आपको अपने पैन कार्ड को भी देना होगा। दोस्तों, पैन कार्ड देने के बाद ही आपकी जो KYC है वह कंप्लीट हो पाएगी। यानी कि आधार कार्ड और पैन कार्ड की फ़ोटो स्टेट आपको अपने बैंक में जाकर जमा कर देनी है, जहां पर आपने बैंक ओपन कराया है। जिस बैंक में आप पेंशन लेते हैं वहां पर आपको KYC करानी होगी, तभी आपको आने वाली पेंशन का लाभ मिल पाएगा। अगर आपकी KYC नहीं होगी, आपका बैंक अकाउंट बंद रहेगा तो दोस्तों आप पेंशन का लाभ नहीं ले पाएंगे। तो जल्द ही पेंशन लाभार्थियों को आने वाली जो पेंशन है वह मिल सकती है। 10 जनवरी से पेंशन मिलना प्रारंभ हो सकती है। I hope दोस्तों आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि आपका कोई भी सवाल है तो सवाल कर सकते हैं। वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पर आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।